दोस्तों अब हम यहाँ पर प्रश्नावली तीन दशमलव तीन जो कक्षा दसवीं की NCERT गणित है उसकी प्रश्नावली तीन दशमलव तीन का प्रश्न तीसरे का part four चौथा देखेंगे। एक नगर में टैक्सी के भाड़े में एक नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है। दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच रुपये है तथा पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपये है। नियत भाड़ा तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा क्या है ये निकालना है हमें। फिर एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा। तो जो ये समीकरण बनेगा उसको हमें प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करना है। तो हम मान लेते हैं नियत भाड़ा x प्रति किलोमीटर भाड़ा y। तो यहाँ पर नियत भाड़ा x प्रति किलोमीटर भाड़ा y, तो नियत भाड़े के अतिरिक्त चली गई दूरी पर भाड़ा सम्मिलित किया जाता है, यानी नियत भाड़ा तो जुड़ेगा ही जुड़ेगा। जब दोनों ही इक्वेशन बनेंगे उसमें नियत भाड़ा जुड़ेगा ही जुड़ेगा और प्रति किलोमीटर भाड़ा y माना है हमने। तो पहली शर्त देखेंगे, दस किलोमीटर दूरी के लिए भाड़ा एक सौ पाँच है, तो दस किलोमीटर दूरी के लिए तो नियत भाड़ा तो रहेगा x ही, x ही रहेगा ये, और प्रति किलोमीटर भाड़ा तो प्रति एक किलोमीटर भाड़ा y है, तो दस किलोमीटर के लिए हो जाएगा दस वाई। तो नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर भाड़ा जोड़ करके ये एक सौ पाँच रुपये है, तो एक सौ पाँच, इसे हम समीकरण एक नाम दे देंगे। अब दूसरी शर्त देखेंगे, पंद्रह किलोमीटर के लिए भाड़ा एक सौ पचपन रुपये है, तो नियत भाड़ा x ज्यों का त्यों पंद्रह किलोमीटर के लिए, एक किलोमीटर के लिए भाड़ा है y, तो पंद्रह किलोमीटर के लिए हो जाएगा पंद्रह का गुणा हो जाएगा y में, तो पंद्रह वाई लगेगा कितना एक सौ पचपन रुपये। इसे हम समीकरण दो नाम देंगे। अब यहाँ पर हम समीकरण एक देखेंगे, तो समीकरण एक से तो समीकरण एक से हम x का मान निकाल लेंगे। तो x इसी तरफ रहेगा, दस वाई को बराबर के उस तरफ ले जाएंगे तो ये प्लस के हैं, बराबर के उस तरफ जाएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, तो x बराबर एक सौ पाँच प्लस के दस वाई बराबर के उस तरफ गए माइनस के दस वाई हो गए। इसे हम समीकरण तीन नाम देंगे। अब हम यहाँ पर x का मान समीकरण दो में इस x की जगह पर रख देंगे। समीकरण दो में x का मान रखने पर, तो यहाँ पर समीकरण दो में x की जगह पर x का मान रखेंगे, तो x की जगह पर x का मान कितना एक सौ पाँच माइनस दस वाई एक सौ पाँच माइनस दस वाई, इस x की जगह पर रख दिया हमने एक सौ पाँच माइनस दस वाई, बाकी समीकरण प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन ज्यों के त्यों, प्लस पंद्रह वाई बराबर एक सौ पचपन। अब यहाँ पर एक सौ पाँच को बराबर को उस तरफ पक्षांतरित कर देंगे और यहाँ पर कर लेंगे सॉल्व, तो पंद्रह वाई में से दस वाई घट जाएंगे, प्लस की संख्या में से माइनस की संख्या घट जाएगी, तो यहाँ पर पंद्रह वाई में से दस वाई घटेंगे तो बचेंगे पाँच वाई बराबर एक सौ पाँच को बराबर को उस तरफ ले जाएंगे तो माइनस के एक सौ पाँच हो जाएंगे, तो एक सौ पचपन ज्यों के त्यों प्लस के एक सौ पाँच बराबर को उस तरफ गए माइनस के एक सौ पाँच हो गए। अब यहाँ पर पाँच वाई, पाँच वाई के साथ गुणा में है तो पाँच को बराबर को उस तरफ पक्षांतरित कर देंगे तो भाग में पहुँच जाएगा। यहाँ पर सॉल्व करेंगे हम, एक सौ पचपन में से एक सौ पाँच घट जाएंगे तो बचेंगे पचास, इस तरफ बचा वाई, पाँच गुणा में है बराबर को उस तरफ जाएंगे तो भाग में हो जाएंगे, पाँच का भाग पचास में पाँच धाम पचास, तो दस आ जाएगा y का मान। तो y का मान आ गया दस। अब हम x का मान निकाल लेंगे, तो x का मान निकालने के लिए हम y का मान ये समीकरण इसमें रख देते हैं, हम y का मान समीकरण तीन में, समीकरण तीन में y का मान रखने पर, तो समीकरण तीन कितना है, x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस वाई, तो यहाँ पर x बराबर एक सौ पाँच माइनस दस वाई, तो दस और y की जगह पर y का मान ये दस, दस वाई है ये यहाँ पर, तो दस ज्यों का त्यों लिखा और y की जगह पर y का मान रख दिया ये दस, तो यहाँ पर एक सौ पाँच माइनस दस धाम सौ हो जाएगा, ये दस का गुणा दस में होगा, तो यहाँ पर x का मान आ जाएगा एक सौ पाँच में से सौ घट जाएंगे तो पाँच आ जाएगा। तो यहाँ पर x का मान आ गया पाँच और y का मान आ गया दस। तो हमने x क्या माना था, नियत भाड़ा, नियत भाड़ा आ गया पाँच रुपये और प्रति किलोमीटर भाड़ा y बराबर आ गया दस रुपये। तो यहाँ पर अतः नियत भाड़ा कितना, x का मान कितना आया है पाँच, तो पाँच रुपये तथा प्रति किलोमीटर भाड़ा y बराबर दस रुपये।
तो ये आ गए हमारे आंसर, नियत भाड़ा और प्रति किलोमीटर भाड़ा। अब हमें निकालना है क्या, एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए कितना भाड़ा देना होगा। अब तो ये शर्त हो जाएगी कैसी कि एक व्यक्ति को पच्चीस किलोमीटर यात्रा करने के लिए तो नियत भाड़ा तो रहेगा ज्यों का त्यों एक्स, और पच्चीस किलोमीटर प्रति किलोमीटर भाड़ा है वाई, तो पच्चीस किलोमीटर के लिए भाड़ा हो जाएगा पच्चीस वाई। ये हमें निकालना है। तो ये निकालने के लिए हम मान रख देंगे, x का मान कितना है पाँच प्लस पच्चीस ज्यों के त्यों इंटू वाई, वाई कितना है दस, पाँच ज्यों के त्यों प्लस पच्चीस धाम दो सौ पचास, दो सौ पचास और पाँच हो जाएगा दो सौ पचपन। तो पच्चीस किलोमीटर यात्रा के लिए भाड़ा हो जाएगा दो सौ पचपन रुपये। तो ये आ गया हमारा आंसर, पच्चीस किलोमीटर यात्रा के लिए दो सौ पचपन रुपये भाड़ा। तो इस प्रकार आपको इस प्रश्न को अच्छी तरह से सॉल्व कर लेना है। परीक्षा की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये देखने में कठिन प्रश्न लग रहा है लेकिन बहुत ही ईजी है ये प्रश्न। आप देख सकते हैं यहाँ पर नियत भाड़ा आ गया पाँच रुपये, प्रति किलोमीटर भाड़ा आ गया दस रुपये और पच्चीस किलोमीटर यात्रा के लिए भाड़ा आ गया दो सौ पचपन रुपये। तो इस प्रकार आपको इस प्रश्न को अच्छी तरह से सॉल्व कर लेना है। परीक्षा की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। तो यहाँ पर नोट कर लीजिए आप इस प्रश्न को। और यदि आप संपूर्ण कक्षा दस NCERT गणित को हल सहित देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें। हमने संपूर्ण कक्षा दस NCERT गणित को हल कर दिया है और डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया है, तो डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक करें। तो नोट कर लीजिए इसे आप अच्छी तरह से।